नमस्कार, आरसीआई शिक्षा ग्रुप बानसूर के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सबका स्वागत है। हुनर किसी का मोहताज नहीं होता, यह छुपने वाला कोई राज नहीं होता। हाँ, आज हम बात करेंगे विद्यार्थियों के हुनर की, टैलेंट की। यदि आप अपने हुनर को जानना चाहते हैं, अभिभावक अपने बच्चे के टैलेंट को पहचानना चाहते हैं, तो विद्यार्थियों के लिए आरसीआई शिक्षा ग्रुप बानसूर एक ऐसा प्लेटफॉर्म लेकर आया है जिसके माध्यम से आप अपने बच्चे का टैलेंट जान सकते, पहचान सकते हैं। एक ऐसा आरसीआई Olympiad एग्जाम जिसमें विभिन्न जिलों के लगभग पंद्रह से बीस तहसीलों के पाँच सौ से अधिक स्कूलों के विद्यार्थी भाग लेंगे। ये टैलेंट सर्च एग्जाम जिसे आरसीआई Olympiad दो हज़ार तेईस के नाम से आरसीआई शिक्षा ग्रुप बानसूर की ओर से आयोजित करवाया जा रहा है। मैं आप सबको बताना चाहूंगा कि विद्यार्थी अपने स्कूल स्तर पर टॉपर हो सकता है, विद्यार्थी अपने स्कूल में प्रथम स्थान, द्वितीय और तृतीय स्थान प्राप्त कर सकता है, लेकिन विद्यार्थी को अपने टैलेंट को पहचानने के लिए, अपने हुनर को पहचानने के लिए आरसीआई शिक्षा ग्रुप वो प्लेटफॉर्म उपलब्ध करवा रहा है जिसमें बहुत अधिक विद्यार्थियों में कंपटीशन को लेकर के और आपसी कंपटीशन की भावनाओं को लेकर के ये एग्जाम आयोजित करवाया जाएगा। इस एग्जाम में C B S E school, R B S E school, Hindi medium के विद्यार्थी, इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी, ग्यारहवीं, बारहवीं, I I T, J E E, NEET foundation के विद्यार्थी भाग ले सकते हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि इसमें विभिन्न प्रकार के जो कार्यक्रम आयोजित करवाए जाएंगे उसकी विस्तृत जानकारी आज आपको इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध करवाई जाएगी। इसके तहत मैं आप सबको आज बताना चाहूँगा, सबसे पहले आरसीआई Olympiad जो एग्जाम है इसमें क्लास फोर्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के, जैसा कि मैंने पहले बताया, C B S E, R B S E, Hindi medium, English medium के सभी विद्यार्थी भाग ले सकते हैं। एक ऐसा एग्जाम जिसमें विभिन्न तहसीलों के विद्यार्थी एक साथ एक ही प्लेटफॉर्म पर इस कंपटीशन को देंगे। इसमें सिलेबस जो रहेगा उसके लिए मैं आप सबको जानकारी देना चाहूंगा। सिलेबस कक्षा फोर्थ से लेकर कक्षा टेंथ तक विद्यार्थी चाहे सीबीएसई का हो, चाहे वो आरबीएसई के हो, हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम, सभी के लिए पेपर एक ही होगा। इसमें कक्षा फोर्थ से लेके कक्षा टेंथ तक तीन सब्जेक्ट रहेंगे, साइंस, मैथ्स, इंग्लिश। तीनों ही सब्जेक्ट्स के दस दस प्रश्न विद्यार्थियों के लिए आएंगे। इसी प्रकार क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के जो विद्यार्थी रहेंगे इनका सब्जेक्ट के अनुसार अलग अलग सब्जेक्ट के अनुसार, उनके अलग अलग स्ट्रीम के अनुसार पेपर्स होंगे। जैसे साइंस जिन विद्यार्थियों के पास में है उनके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, इंग्लिश के टेन टेन क्वेश्चन होंगे। इसी प्रकार एग्रीकल्चर के विद्यार्थियों के लिए केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश के टेन टेन क्वेश्चन होंगे। आर्ट्स स्ट्रीम के जो विद्यार्थी होंगे उनके लिए ज्योग्राफी, इंग्लिश और हिंदी के टेन टेन क्वेश्चन होंगे। मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि प्रश्न का जो उत्तर विद्यार्थी देंगे उसका प्रकार एम सी क्यू वन वर्ड या वन लाइन आंसर रहेगा। इसी प्रकार हम अब इसमें बात करना चाहेंगे ग्रुप्स की। आरसीआई Olympiad दो हज़ार तेईस यह तीन ग्रुप में आयोजित करवाया जा रहा है। प्रथम ग्रुप जो कक्षा फोर्थ से कक्षा एट्थ तक रहेगा, इस ग्रुप में फोर्थ से लेके एट्थ तक के सभी विद्यार्थी भाग लेंगे। इसका आयोजन आठ जनवरी दो हज़ार तेईस वार रविवार को करवाया जाएगा। द्वितीय ग्रुप जिसमें कक्षा नाइन्थ और इलेवेंथ के विद्यार्थी भाग लेंगे, इसमें इलेवेंथ के सभी स्ट्रीम के विद्यार्थी एक साथ ही एग्जाम देंगे। इसका एग्जाम जो होगा वो बाईस जनवरी दो हज़ार तेईस वार रविवार को आयोजित होगा। इसी प्रकार तीसरा जो ग्रुप इसमें एग्जाम जो करवाया जाएगा वो कक्षा टेंथ और ट्वेल्थ यानी board के विद्यार्थी, चाहे वो सी बी एस ई board के हों चाहे R B S E school board के हों, सभी विद्यार्थी इसमें भाग लेंगे। यह परीक्षा उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस वार रविवार को आयोजित करवाई जाएगी। आगे हम बात करना चाहेंगे विद्यार्थियों के, आप सबके दिमाग में आएगा कि फॉर्म भरने की प्रक्रिया, किसी भी तहसील का विद्यार्थी इसमें भाग ले सकता है, किसी भी जिले का विद्यार्थी इसमें भाग ले सकता है। rajasthan, haryana, दिल्ली यहाँ तक के विद्यार्थी बानसूर जो एक शिक्षा नगरी के नाम से फेमस है, पूर्वी rajasthan के alwar जिले की शिक्षा नगरी बानसूर, इसमें चार पांच स्टेट के बच्चे अध्ययन करते हैं। बहुत अधिक जिले के विद्यार्थी यहाँ रह कर के अध्ययन करते हैं। तो मैं सभी विद्यार्थियों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए फॉर्म भरने की प्रक्रिया बताना चाहूंगा। जो विद्यार्थी बानसूर, नारायणपुर, थानागाजी, मुंडावर, खैरतल, कोटपुतली आसपास की तहसीलों के हैं, वो ऑफलाइन फॉर्म भरना चाहें तो ऑफलाइन फॉर्म भरने के लिए वे आरसीआई कैंपस बानसूर जो कोटपुतली रोड पर है, यहाँ कैंपस में आकर के फॉर्म भर सकते हैं। या आरसीआई का सिटी ऑफिस जो कस्बे में हरसोरा चौराहे पर है, वहां फॉर्म प्राप्त करके और वहां से ऑफलाइन फॉर्म भर सकते हैं। जिस दिन विद्यार्थी फॉर्म भरेगा उसी दिन विद्यार्थी को उसका प्रवेश पत्र दे दिया जाएगा। यदि विद्यार्थी ऑफलाइन फॉर्म नहीं भर पाता है, ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहता है, तो फॉर्म भरने की दूसरी प्रक्रिया ऑनलाइन रहेगी। ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए विद्यार्थियों को आरसीआई एजुकेशन हब बानसूर के फेसबुक पेज पर जाना होगा। वहां अप्लाई ऑप्शन को आप क्लिक करें, फॉर्म वहां खुलेगा, आप उसको कंप्लीट करके सबमिट कर दें। या एक नंबर निन्यानवे बयासी पाँच सौ पचपन आठ सौ इक्यासी, double nine eight two triple five double eight one, इस नंबर को आप सेव कर लें। इस पर आप आरसीआई लिखकर व्हाट्सएप कर दें, आपके पास फॉर्म का लिंक आएगा, आप उस फॉर्म को कंप्लीट करके और सबमिट कर दें। आपके पास फिर आपका प्रवेश पत्र, जो विद्यार्थी ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे उनका प्रवेश पत्र जिस मोबाइल से वो फॉर्म भरेंगे, जिस व्हाट्सएप नंबर से फॉर्म भरेंगे, उसी व्हाट्सएप नंबर पर आपका प्रवेश पत्र आएगा। उस प्रवेश पत्र का प्रिंट आप निकाल लें। परीक्षा जिस दिन आपकी आयोजित होगी उस दिन आप उस प्रवेश पत्र को साथ लेकर के आए। इसके अलावा मैं आप सबको बताना चाहूंगा कि यदि आप और अधिक जानकारी इस Olympiad के संबंध में लेना चाहते हैं तो R C I education hub Bansur के फेसबुक फेसबुक पेज या यूट्यूब चैनल को आप देखें, वहां पर इस Olympiad से संबंधित विभिन्न प्रकार की जानकारियां उपलब्ध करवाई गई हैं। इसमें पुरस्कार का जो होगा उसके लिए मैं बताना चाहूंगा कि इसमें जैसे ही विद्यार्थियों का रिजल्ट, जैसा मैंने बताया तीन ग्रुप में ये एग्जाम आयोजित होगा, तीन ग्रुप का तीन ही टाइम में इनका सम्मान समारोह आयोजित करवाया जाएगा। सम्मान समारोह में विद्यार्थियों को ढेरों पुरस्कार, स्कॉलरशिप और अनेकों इनाम दी जाएंगी। इसलिए मैं सभी अभिभावक और विद्यार्थियों से निवेदन करना चाहूंगा कि अपने टैलेंट, अपने हुनर को पहचानने के लिए इस आरसीआई Olympiad दो हज़ार तेईस का हिस्सा आप बने। आप अपनी प्रतिभा को जानें, आप अपने हुनर को जानें। धन्यवाद।